हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सभी कुशल मंगल से होंगे। स्वागत है आपका आपके channel exotic plants and care में। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जिन एडेनियम के बीजों को टिश्यू कल्चर मेथड से जर्मिनेट होने के लिए रखा था, आज वह जर्मिनेट हो गए हैं। जी दोस्तों, और उसी की हम ये तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमने एक पोट लिया है और पोट के बॉटम में पुराने मट्टी के जो गमले होते हैं उसके टुकड़े हमने रखे हैं ताकि हमारा ड्रेनेज सिस्टम हमेशा बना रहे। और उसके बाद हमने इसके अंदर अपना वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट और सिंडर का मिश्रण लिया है। अभी इसके अंदर हमने सिर्फ वर्मी कंपोस्ट का ही फर्टिलाइज़र दिया है क्योंकि अभी हमारे सीडलिंग बहुत छोटी है। आप देख रहे हैं हमारा जर्मिनेशन हो चुका है, जो सीडलिंग है वो ग्रीन हो चुकी है। अंकुरण का हरे रंग में बदलना ही ये सिग्नल है कि हमारी सीडलिंग अब दूसरे पोट में यानी कि अपने घर में शिफ्ट करने लायक हो चुकी है। आप देख सकते हैं हमारी सीडलिंग ग्रीन हो गई है और हमारा जो इसमें एक सीड था वो हमारा डेड हो गया है। जी दोस्तों, ये इसके अंदर शायद कोई चोट लग गई हो या किसी वजह से इसके अंदर कुछ डैमेज हुआ होगा जिस वजह से ये गल गया है, मतलब रोट हो गया है। और बाकी आप देख रहे हैं कि हमारी जो दूसरी सीडलिंग्स है वो स्टैंड होने लायक हो गई हैं, वो कुछ खड़ी भी हो गई हैं, कुछ कल तक अगर हम रखेंगे तो भी वो भी खड़ी हो जाएंगी। लेकिन इसके अंदर एक सीड हमारा डेड हो गया है तो वो हमारी इन सीडलिंग दूसरी सीडलिंग्स को भी नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए अब हम इनको पॉट में शिफ्ट कर देंगे। आप भी ध्यान रखें। ये देखिए हमने जो अपना पॉट तैयार किया है इसके नीचे तो हमारा सिंडर का मिक्सचर है और ऊपर हमने सिर्फ और सिर्फ कोकोपीट की एक लेयर बिछाई है जो लगभग हमारी एक इंच की होगी, क्योंकि अभी हमारी जो सीडलिंग्स हैं उनकी रूट्स अभी अच्छे से निकली नहीं हैं, अभी बहुत ही बारीक रूट्स हैं, तो उसके लिए हमें सॉफ्ट लेयर की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद तो फिर आप देखते ही हैं नीचे रूट्स कैसे ग्रो करती हैं। अभी हम इसके ऊपर जो कोकोपीट डाली थी उसको अच्छे से मॉइस्ट कर लेंगे पहले, और उसके बाद अब हम इसके अंदर अपना जो सीडलिंग लगाने के लिए जो हमने ये क्लिप लिया है, इसके आगे आप देख रहे होंगे कि हमने टिश्यू पेपर का कुछ एक पार्ट्स लगा दिए हैं ताकि ये सॉफ्ट हो जाए आगे से, क्योंकि ये लोहे का होता है और सीडलिंग को अगर डैमेज करेगा तो वो पॉट के अंदर भी रोट हो जाएगा। तो और ये हमारी बैम्बो स्टिक है, इस बैम्बो स्टिक से हम रूट्स के लिए रास्ता बनाएंगे। और अब देखिए आप इस तरह से हम इसको इसमें लगाएंगे और बहुत सावधानी से आपको लगाना होगा। आप देख रहे हैं ये नीचे जो पेपर था उससे चिपक गया था। आप देखिए, मैं एक बार विजिबल करके आपको दिखा देता हूँ। और ये अगर इस पेपर के साथ लग जाएगा तो इसको कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट पेपर होता है, टिश्यू पेपर होता है और बहुत आसानी से गल भी जाता है। तो जब इसकी रूट्स ग्रो होंगी तो इसकी रूट्स को ये कोई दिक्कत पहुंचाएगा नहीं। और आप देख रहे हैं, अगर मैं इसको ज़्यादा दिन इस टिश्यू पेपर पर रखूं तो इसकी जो रूट्स होती हैं वो अंदर तक चली जाती हैं, और फिर उसके बाद जब हम टिश्यू पेपर से हटाते हैं तो वो और रूट्स को डैमेज करता है। इसलिए ये समय सही होता है। और वैसे भी हमें जल्दी जर्मिनेशन के लिए ही ये प्रोसेस करना होता है, तो जल्दी के लिए तो जल्दी ही इसको पॉट में शिफ्ट करेंगे तो जल्दी से ये ग्रोथ करना शुरू कर देगा। अब आप देखेंगे कि हम एक एक करके सभी सीडलिंग्स को इस पॉट में शिफ्ट कर देंगे। अब देखिए कितने स्मूथली मैं इसको कर रहा हूँ। आपको भी इसी तरह से करना है, इसके साथ कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, क्योंकि ये जो जोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये डैमेज हो जाएगा। आप भी इसी तरह से एक एक करके आप लगाइए। ये देखिए, एक मेरी जो सीडलिंग है इसका जो बॉटम पार्ट है वो रेडिश हो गया है, यानी कि इसका ये अपना सिम्टम बता रहा है कि जब मैं बड़ा होऊंगा तो मेरा स्किन कलर डार्क रहने वाला है। तो दोस्तों, बचपन में ही ये एडेनियम की जो सीडलिंग्स होती हैं वो अपना रंग रूप और आकार पहले से ही तय कर लेते हैं कि वो किस तरीके से बनने वाले हैं। अब आप देख रहे हैं कि हमने अपनी सभी सीडलिंग्स को इस पॉट में शिफ्ट कर दिया है और इसके ऊपर अब हम इस जो रूट्स हैं, अभी जो जगह बनी हुई है वहाँ पे हम गैप फिल करने के लिए इस कोकोपीट का स्प्रिंकल करेंगे। इसको हम इसलिए स्प्रिंकल करते हैं ताकि जो हमने अपनी बैम्बो स्टिक से इसके रूट्स के लिए जगह बनाई थी और सीडलिंग को स्टैंड करने के लिए जगह बनाई थी, तो उसके अंदर एक गैप बन जाता है, तो वो गैप फिल हो जाता है। और हम जब इसके ऊपर वाटर से स्प्रे करेंगे इस तरीके से, तो वो इस सीडलिंग की रूट्स से अच्छे से चिपक जाएगा और कोई गैप नहीं बनेगा, ताकि जो उसकी रूट्स हैं वो सूखेंगी नहीं, क्योंकि गर्मी का समय है और छोटी रूट्स तुरंत सूख जाएंगी। और सूखने के लिए तो आपकी ये जो सीडलिंग है ये भी सूख जाएगी। तो इन सीडलिंग को बचाने के लिए भी हम आगे बताएंगे कि आपको क्या काम करना है। अभी हमारा एक सीडलिंग इसमें बच गया है, हम इसको भी इसमें लगा देते हैं। हालांकि मेरे पास अब एक ही सीडलिंग को दूसरे पोट में लगाने का कोई वो औचित्य नज़र नहीं आता है, तो मैं इसी में एक जगह बना के लगा दे रहा हूँ। लेकिन क्योंकि मुझे अभी ये दस दिन बाद फिर से बाहर निकाल के रिपोर्ट करनी ही है, तो इसलिए मैंने अभी इसको इसके अंदर फ़िलहाल शिफ्ट कर दिया है। आप कभी भी अपनी सीडलिंग को लगाएं तो आप तो रोज़ रोज़ हर दस दिन में पंद्रह दिन में यदि आप कर सकते हैं तो आप कैसे भी कर सकते हैं इस इस कंडीशन में। और यदि आप बार बार नहीं करना चाहते तो उसको हमेशा एक इंच के गैप पे ही लगाएं और थोड़ा बड़ा पोट ले लें। तो मेरे को तो ये पंद्रह दिन बाद अभी शिफ्ट करने हैं दोबारा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने फिर से इस पर वाटर स्प्रे करके इसको पूरा अच्छे से सेट कर लिया है। आप देख सकते हैं हमारी सीडलिंग कुछ इस तरीके से खड़ी रहेंगी। अभी आप देख रहे होंगे कि कुछ सीडलिंग हमारी जो है वो तिरछी हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि इसको एक कंटेनर के अंदर जो एयर टाइट जिसके अंदर हमने पहले सीड्स लगाए थे, इसी टाइप का एक बॉक्स ले लेंगे और उसके अंदर हम इन इसी बॉक्स को रख के ऊपर से कवर कर देंगे। अभी मेरे पास जो है दूसरा कंटेनर इसी के जैसा है तो मैं इसके ऊपर रख दूंगा। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ ताकि आप भी इसको उसी तरीके से रख सकें। और इसको अभी आपको डार्क प्लेस पे ही रखना है, जहाँ पे कुछ समय के लिए रोशनी आती हो, या या फिर आपको अंधेरे में तो रखना नहीं है इसको। अपने घर के किसी भी कोने में जहाँ पे कोई आता जाता ना हो, आप वहाँ पे इसको रख सकते हैं ताकि इसको कोई बार बार डिस्टर्बेंस ना दे। और इसको आपको कम से कम दो दिन तक तो बिल्कुल भी टच नहीं करना है, क्योंकि आपका जो वाटर है वो सूखेगा भी नहीं, क्योंकि इसको आपको अभी सनलाइट के सामने लाना नहीं है। दोस्तों, वीडियो से संबंधित अन्य किसी जानकारी के लिए आप हमारे टेलीग्राम नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, जो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना ना भूलें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।